बेहत के बेहत की परम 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 महाशान्ती है महाशान्ती है मैं बेहत के बच्चों को कुछ मेसेज देना चाहती हूँ तो को बेटे पापजी ने बोला है अब एकी पुर्षाथ रहा गया है वो हाई जंप लगाने का तो आप कहां खढ़े हो? आप सागर के किनारे पर खढ़े हो इस ओर है शूल दुनिया, मिट्टि की दुनिया और इस होर है परमततों की दुनिया अबे हमें प्रशाथ क्या करना है? एक तो बापकी जी का रुपधारन करना है और अभ्यक्त में अभ्यक्त श्रीर को अपने देखना है और सभी को वाइट श्रीर में देखना है फृष्ता रूप में देखना है अब सारी दुनिया को आपको परंततों की दुनिया में देखना है तो हम किनारे पे खड़े हैं इस और मिठी की दुनिया इस और परम्तर्ब्य की दुनिया अब परम्तर्ब्य की दुनिया में च्म्भ के पावर है इतनी जबदर्स क्लchlणट है कि एक भर हम हाई जम्प लगाकर उस दुनिया में पहुंच जाएं तो वापस इधर नहीं आएंगे, यह दुनिया को बदल देंगे, क्या, अगर थोड़ी सी पांच साथ आतमाएं भी हाई जंप लगाके, इस खिनारे से उस किनारे में पहुंच जाए, तो वो इतनी चुम्बुकिये पावर होगी, जबर दस्त के सब कुछ बदल जाएगा, प्रिति मना सोच, जिस्टि मना जो मारा तीसरा नेतर है, तो हमारी दिरिष्टि और वित्ति से परिवर्तन होगा, क्या, परंततों की दुनिया बनेगी, तो हमें सूल दुनिया को भूलते जाना है, और परंततों की दुनिया को जाद करते जाना है, और हाई जंप लगाके, सागर के अंदर चले जाना है तो वो सागर जो है वो चुम्बू की पावर है जितना जितना किसी ने पुर्षात किया होगा उतना उतना उपर चला जाएगा उपर खेंचती जाएगी पावर तो बेटे अभी ये पुर्षात करो गुद्धी में रखो कि हमें परमततों की दुनिया में रह रहे हैं, परमततों में खापी रहे हैं, परमततों का हमारा शरीर है, यहां भी हम परमततों में हैं, तो हमारी सोच से ही दुनिया बदलेगी, परमततों की दुनिया भी कैसे बनी, परमततों को देखते, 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 परमतत आत्महें बी एकोध हो जूँ ज़्यादा हो या कम हो जो भी कर सकता इस पुरशात को तो जो रूर करो जो रूर करो इसे के वुच्ट परिवर्वर्थन हो गा और मारा जारा सaire के दुनिया बदलेगी हमारी बोडी बदलेगी परम तक्राम तो यह प्रशात आशा करो कि बस दुनिया पूरी को चाहे माना कोई अच्छा हो बुरा हो सबी को सारी दुनिया को इस फृष्टे रूप में देखना शिरू कर दो यह मिटी के शिरी देखने बंद कर दो तो देखो कितना अच्छा प्रशात होगा और रोज देखो आगे- तो तो तुम धर्ती बेटी हुए आत्मा जो हो तो हमारी वज़ा से परिवर्तन नहीं हो रहा ना फिर इसका मतलब यह वा ना क्योंकि हम धर्ती को देखते हैं हम धर्ती की चीजों को देखते हैं हम धर्ती की दुनिया को देखते हैं इसलिए परिवर्तन नहीं हो रहा तो ह अब आत्मों का परिवर्तन भी हो जाएगा और मुक्ती-जीवन मुक्ती भी हो जाएगी तो हम में इसरी के बारे में नहीं है अपना प्रशाद खुद करना है तो जो साथ परिवर्तन करना है एक दुस्य का भागी किसी से नहीं मिलता, चाहे कोई मा, बेटी, बैन, बाई, कोई भी बाप हो, कोई भी हो, किसी का भागी किसी से नहीं मिलता, इसलिए अपना पुर्शाद तेज करना है, तो साथ वालों का भी तेज हो जाएगा, मेरी बात समझें ना मेटे, तुम्हाने इतनी शक्ती बढ़ जाएगी, कि तुम्हारे सामने जो भी आएगा, उनका भी परिवर्टन होगा, इसलिए ऐसा पुर्शाद बेटे करो, बहुत जल्दी शैद मेरा लगता है मुझे, कि इसी से परिवर्टन होना शुलू हो जाएगा, और बहुत अच्छा होगा, बहुत इसे पावर आएगा, और परिवर्टन की शक्ती बाप जी से आएगी, तो हम बाप जी के जहाँ, बाप जी का मुस्तान है, तो हम बहुत चले गए है, बात कुतं, तो सागर पार हो जाएगा, यस तूल दुनिया से शुक्सम दुनिया में परमततों की परम परकाश की जुन झाल झाल